Hello friend, welcome to study with Saudagar. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग गुणनखंड निकालना सीखेंगे। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि किस ढंग से आप लोग गुणनखंड निकालिएगा तो आपको कभी परेशानी नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है x² plus 7x plus 12, इसको हमें तोड़ना है यानी गुणनखंड करना है। तो सबसे पहले जानेंगे गुणनखंड करने से पहले कि यहाँ पर जो ये पहली संख्या और अंतिम में जो लिखा गया है इन दोनों के इसके गुणांक में क्या है, 1 है, और यहाँ पर 12, इन दोनों को गुना करते थे। यहाँ पर 1 गुना 12 करेंगे तो 12 आ जाएगा। 12 को कुछ इस प्रकार आप तोड़ लीजिए कि तोड़ने के बाद आपको बीच वाला पुर जाए, ठीक, जोड़ने या घटाने में। तो यहाँ पर 12 को जब तोड़ते हैं तो 4 तिया 12, 4 गुना 3 करेंगे तो 12 यहाँ भी पुर जाता है, और यहाँ पर 4 और 3 लिखेंगे तो भी 7 पुर जाता है। यानी हम इसको लिख सकते हैं x² plus 4x plus 3x plus 12। अब बहुत लोग सोचते होंगे क्या आप ये जो अंक लिखे हैं, ये जो डिजिट लिखे हैं, क्या ये वही है? जी हाँ वही है। x² यहाँ भी है, x² वहाँ भी है। यहाँ पर 7x है, यहाँ पर इसी को हमने तोड़ के लिख दिया 4x और 3x, और हमने क्या किया, इस 12 को ही तोड़ा है। उसके बाद ये 12 जैसा है वैसे ही है। अब हम इसको आगे बढ़ेंगे, फिर लिखेंगे। देखिए अब क्या करना है, दोनों में देखना है क्या कॉमन है। कॉमन का मतलब यह है कि दोनों में कौन उपस्थित है। तो यहाँ पर देखते हैं x² और 4x में x common आता है, तो हमने x को इस तरह रख लिया और एक ब्रैकेट दे दिया, और उसके बाद जो बचा है उसको अंदर लिख दीजिए। जब 2x में x common ले लेंगे तो x बचेगा, क्या बचेगा, x बचेगा। प्लस 4x में x हमने कॉमन लिया तो ओनली 4 क्या बचेगा, 4 बचेगा। इस ब्रैकेट को बंद कर लीजिए, प्लस दे दीजिए। अब यहाँ देखिए 3x और 12 में क्या कॉमन आता है, तो 3x में 3 और 12 में 3 आता है, यानी दोनों में क्या आ रहा है कॉमन 3। तो हम लोग 3 लिखेंगे और यहाँ पर x और यहाँ पर क्या बच जाएगा 4। कैसे 4 हुआ, तो 3 गुना x जब गुना करिएगा तो आपको पुर जाएगा, 3 गुना x 3x और 3 गुना 4 करेंगे 3 चौक 12, यानी हमको इसको भी पुराना है। तो यहाँ पर जब ऐसा हो जाएगा तो दोनों में देखिए x plus 4, यहाँ भी x plus 4 है, दोनों को एक साइड फिर लिख लीजिए, यानी x plus 4 को एक जगह हमने लिख लिया। अब जो बचता है उसको भी लिख दीजिए। बचता कौन है, तो x और प्लस 3, इसको लिखेंगे x plus 3। यानी इस को जब हमने तोड़ा तो हमें x plus 4 और x plus 3 आया। अब आपको क्या करना है, इसका x का मान निकालना है। इसके लिए क्या करना होगा, इसको 0 के बराबर करना होगा, यानी आप लिख सकते हैं x plus 4 equal to 0, इसीलिए x बराबर होगा -4। फिर इसको भी करिएगा, x plus 3 बराबर 0, x बराबर -3, यानी x का दो मान आ जाएगा, एक -4 और एक आ जाएगा -3। इस तरह आप आसानी से गुणनखंड बना सकते हैं। जिन दोस्तों को इसमें थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ होगा, इसके लिए मैंने और भी एग्जाम्पल ले रखा है। तो आप लोग वीडियो में बने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।
यहाँ पर लिखा हुआ है x square plus 2x minus 15। तो आप लोगों को क्या करना है, इसके गुणांक में यहाँ पर गुणांक में यहाँ भी एक है, जरूरी नहीं है सभी के गुणांक में एक ही होगा, आपको जिस तरह बनाइएगा उस तरह समीकरण में अलग अलग रह सकता है। अगर आपको गुणांक में यहाँ और भी मिले तो उसको और यहाँ पर जो लिखा रहेगा अचर पद उन दोनों को गुना कर दीजिएगा। यहाँ पर हमें गुणांक में एक है और 1 गुना 15 करते हैं तो हमें 15 ही होता है। 15 को कुछ इस प्रकार तोड़िएगा कि आपको जोड़ने या घटाने पर 2 आ जाए। तो जब हम इसको तोड़ेंगे तो 5 गुना 3, 5 या 15 भी पुर जाता है और 5 में से 3 गया तो 2 भी पुर जाता है। तो हम इसको क्या लिख लेंगे, लिखेंगे एक्स स्क्वायर, क्या लिखेंगे, x square plus 5x minus 3x। क्यों माइनस 3x दिए, क्योंकि हमको बीच में हमको 2x पुराना है, तो माइनस 3x और माइनस 15 पहले से है तो माइनस 15 दे दिए। ठीक, अब इसी में हम लोग को क्या करना है, कॉमन लेना है। कॉमन लेंगे तो दोनों में क्या दिख रहा है आपको, x दिख रहा है, तो x common लेते हैं तो यहाँ पर बच जाता है इसमें x plus 5। यहाँ पर इस दो x में x निकल गया इसलिए x बचा, और 5x में x निकला तो 5 बचा। तो यहाँ पर हमने इसको बंद कर दिया। फिर माइनस 3 कॉमन क्यों लिए, क्योंकि देखिए यहाँ पर दोनों में माइनस 15 और माइनस 3x में माइनस 3 कॉमन आता था, इसलिए मैंने माइनस 3 कॉमन लिया। उसके बाद x बचा है, यहाँ पर x, अब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर क्या लिखेंगे प्लस 5। और एक बात और भी जान लीजिए, यहाँ जब यहाँ पर x plus 5 है तो यहाँ भी x plus 5 ही आएगा, ये भी आप ध्यान में रख लीजिए। अगर यहाँ पर x plus 5 है तो यहाँ भी x plus 5 ही आएगा, तभी आपका सही होगा। तो यहाँ पर इस तरह जब कर लेते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों को एक जगह लिख लेंगे x plus 5। ठीक, अब जो बचा हुआ है, बचा कौन है, x और माइनस 3, इसको भी लिख लीजिए x minus 3। अब हमें इसका मान ज्ञात करना है, तो मान ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, इसको 0 के बराबर करते हैं, यानी x plus 5 बराबर क्या हो जाएगा, 0। दोनों को अलग अलग कर लेंगे, तो इसलिए हमने एक लकीर खींच लिया, इसीलिए x बराबर क्या हो जाएगा, प्लस 5 है तो उधर जाएगा तो माइनस 5 हो जाएगा। फिर इधर भी करेंगे, x minus 3 बराबर क्या हो गया, 0, तो x बराबर क्या हो जाता है, माइनस 3 उधर जाता तो प्लस 3 हो जाता है। इस तरह आप अगर गुणनखंड बनाने में आपको अगर परेशानी हो रही होगी तो आप आसानी से इसको सीख लिए होंगे। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा और भी मैथ की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।